Hello friends, welcome to abhipedia, powered by Abhimanyu ias. My name is Rohit Midda and in this lecture we will discuss the current affairs of the May second week. मई 2020 के दूसरे हफ्ते के current affairs को हम आज डिस्कस करने वाले हैं। तो पहले हफ्ते के वीडियो में अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और हम स्टार्ट करते हैं अपना आज का session, that is May second week current affairs. तो स्टार्ट करते हैं। तो start with the geographical indication tag. देखिए, जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग जो भी प्रोडक्ट्स होते हैं जिनका कुछ जियोग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होता है तो उनको एक टैग मिल जाता है, जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग। इसके लिए अप्लाई करना पड़ता है बेसिकली प्रोडक्ट्स को। तो यहाँ पर कुछ जीआई टैग दिए गए हैं, जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग दिए गए हैं। तो सबसे पहले बात करें हम सोहराई खोवर पेंटिंग। तो ये बेसिकली झारखंड में पाई जाती है। पेंटिंग कैसी होती है, आप इसका चित्र देख रहे हो। तो देखिए, ये मिट्टी से बनाई जाती है, ये मिट्टी से बनाई जाती है। झारखंड में हजारीबाग डिस्ट्रिक्ट के लोग क्या करते हैं, ये बेसिकली जब भी यहाँ पर हार्वेस्ट किया जाता है फसलों का, तो यहाँ की जो वुमेन्स होती हैं, यहाँ के जो वुमेन्स होती हैं, ट्राइबल वुमेन्स होती हैं, वो क्या करती हैं, डिफरेंट कलर्स की मिट्टी को लेकर वहाँ पर कुछ पेंटिंग्स बनाती है। तो that is Sohrai Khovar painting. तो ये कहाँ पाया जाता है, झारखंड में पाया जाता है। इसको जीआई टैग मिल गया है, इसको अब जीआई टैग मिल गया। फर्दर बात करें तो तेलिया रुमाल, तेलिया रुमाल, ये रुमाल आप देख रहे हो, ये होता है तेलिया रुमाल। तेलिया रुमाल बेसिकली हैदराबाद की निज़ाम जो कम्युनिटी है तो उनके द्वारा यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर मैं बात करूँ बेसिकली ये इसको बनाकर इसको गल्फ कंट्रीज में, मिडल ईस्ट में, ईस्ट अफ्रीका में, सिंगापुर और बर्मा जैसी कंट्रीज में जाकर इसको बेचा जाता है। तो बेसिकली अच्छे लेवल पे एक्सपोर्ट होता है ये। तो ये कहाँ पाया जाता है, ये तेलंगाना में पाया जाता है। स्टेट बहुत इंपॉर्टेंट है और जीआई टैग को लेकर काफ़ी क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, तो it's very important GI. इसके अलावा बात करें तो हमने फर्स्ट वीक की वीडियो में भी कुछ जीआई टैग्स की बात करी थी, उनको भी हम रिवाइज कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमने बात की इस बार सोरे खोबर पेंटिंग, तो ये कहाँ पाई जाती है, झारखंड में पाई जाती है। उसके बाद तेलिया रुमाल, ये तेलंगाना में पाया जाता है। लास्ट फर्स्ट वीक में बात करूँ तो चखाओ, that is black rice, तो ये मणिपुर में पाए जाते हैं। उसके बाद टेराकोटा, ये गोरखपुर उत्तर प्रदेश में पाया जाता है। उसके बाद कोविलपट्टी काडमलाई मिठाई, तो ये तमिलनाडु में पाई जाती है। And next is Kashmiri saffron, ये जम्मू एंड कश्मीर में पाया जाता है। तो ये चार हमने लास्ट फर्स्ट वीक में डिस्कस किए थे और दो अब मिले हैं। तो टोटल 6 प्रोडक्ट्स को अभी तक जीआई टैग मिल चुका है इस मंथ के अंदर अंदर। उसके बाद मैं बात करूँ जीआई की वैल्यू के लिए, जीआई की इंपॉर्टेंस को बढ़ाने के लिए हमारे जो मिनिस्टर हैं, तो उन्होंने कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज के मिनिस्टर हैं, उन्होंने एक जीआई के लिए एक टैगलाइन और लोगो भी लॉन्च किया हुआ है। तो लोगो आपके सामने और टैगलाइन की हम बात करें तो अतुल्य भारत की अमूल्य निधि, invaluable treasures of incredible India. चलिए आगे बढ़ते हैं।
Next is Andhra government ने 16,200 करोड़ रुपए सेटअप देने का वादा किया है 10,000 रूरल हेल्थ क्लिनिक्स के लिए। इसके साथ साथ स्टेट में कुछ मेडिकल कॉलेजेस और हॉस्पिटल भी बनाए जाएंगे। 16,200 करोड़ रुपए खर्च करने वाली है आंध्र प्रदेश की सरकार अपने स्टेट के अंदर हेल्थ सर्विसेज को इम्प्रूव करने के लिए। कोरोना वायरस के चलते हुए स्टेट गवर्नमेंट को काफ़ी पैसा इन्वेस्ट करना पड़ रहा है हेल्थ के ऊपर। तो सरकार ने निर्देश दिए हैं कि मार्च 2021 तक ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाने चाहिए। इसी के साथ साथ स्टेट गवर्नमेंट ने हॉस्पिटल्स के लिए सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल्स को ट्राइबल रीजन्स में सेटअप करने के लिए यहाँ पर 6100 करोड़ रुपीस का बजट दिया है, जो कि इसी 16,200 करोड़ रुपए में से खर्च किया जाएगा। इसके बाद हम फर्दर बात करें तो 15 नए मेडिकल कॉलेज और नर्सिंग कॉलेज भी खोलने के लिए यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट ने परमिशन दे दी है। आंध्र प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं इनका नाम है YS Jagan Mohan Reddy और जो गवर्नर है उनका नाम है बिस्वा भूषण हरिचंद्र। चलिए आगे बढ़ते हैं। Asian Infrastructure Investment Bank, Asian Infrastructure Investment Bank, इसने वेस्ट बंगाल की सरकार के साथ, इसने पश्चिम बंगाल की सरकार के साथ स्टेट में इरिगेशन सर्विसेज को इम्प्रूव करने के लिए 145 मिलियन डॉलर का लोन दिया है। एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, ये चाइना बेस्ड बैंक है बेसिकली, इसका हेडक्वार्टर बीजिंग में है। तो इसने 145 मिलियन डॉलर का लोन दिया कौन से राज्य की सरकार को? वेस्ट बंगाल। राज्य का नाम ध्यान में रखिएगा और किस बैंक ने दिया है ये ध्यान में रखिएगा, ये काफी अक्सर पूछा जाता है एग्जाम के अंदर कि किस राज्य को एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक ने इरिगेशन सर्विसेज और फ्लड मैनेजमेंट सर्विसेज को इम्प्रूव करने के लिए यहाँ पर पैसा दिया है, तो वेस्ट बंगाल। चलिए आगे बढ़ते हैं। वेस्ट बंगाल की सरकार ने एक स्कीम लॉन्च करी है, मातृ समृष्टि स्कीम, मातृ समृष्टि स्कीम। तो इस स्कीम के अंदर बेसिकली 50,000 एकड़ बैरन लैंड को यहाँ पर यूज किया जाएगा हॉर्टिकल्चर और पिस्कीकल्चर के लिए। बागवानी और मछली पालन के लिए यहाँ पर 50,000 एकड़ जो बंजर भूमि है उसका उपयोग किया जाएगा। तो इसके लिए सरकार ने एक स्कीम लॉन्च करी है, मातृ समृद्धि स्कीम। तो बेसिकली 6 डिस्ट्रिक्ट की यहाँ पर बात करिए, 6 डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर यूज किए जाएंगे। ये 6 डिस्ट्रिक्ट कौन कौन से है? Bankura, Birbhum, Purulia, Jharkhand, West Burdwan and West Midnapore. ये 6 डिस्ट्रिक्ट वेस्ट बंगाल के 50,000 एकड़ की जमीन को यहाँ पर, बंजर भूमि को यहाँ पर पिस्कीकल्चर और हॉर्टिकल्चर के लिए यूज किया जाएगा। इस स्कीम से बेसिकली 2.5 लाख लोगों को यहाँ पर बेनिफिट होने की बात करी है यहाँ पर वेस्ट बंगाल की सरकार ने। ममता बनर्जी यहाँ की मुख्यमंत्री। चलिए आगे बढ़ते हैं। गोल प्रोग्राम। तो देखिए हमारे जो ट्राइबल अफेयर्स के मिनिस्टर हैं अर्जुन मुंडा जी, ट्राइबल अफेयर्स के हमारे मिनिस्टर हैं अर्जुन मुंडा, झारखंड से आते हैं बेसिकली, ये झारखंड से लोग।
एक इनिशिएटिव लॉन्च किया है goal. Basically tribal affair ministry ने फेसबुक के साथ मिलकर ये इनिशिएटिव लॉन्च किया है, going online as leaders, going online as leaders. देखिए कोरोना वायरस के चलते हुए सारे बिजनेस और सारा यूथ फ्री बैठा है, तो इसी के चलते हुए इन्होंने क्या किया, basically digital literacy, life skills को इम्प्रूव करने के लिए और लीडरशिप और एंटरप्रेन्योरशिप को इम्प्रूव करने के लिए यहाँ पर एक ऑनलाइन प्रोग्राम लॉन्च कर दिया, गोल प्रोग्राम। तो इस गोल का फुल फॉर्म क्या है, going online as leaders, going online as leaders. तो इसके साथ साथ बेसिकली इस प्रोग्राम के चलते हुए 5000 ट्राइबल यूथ्स को यहाँ पर स्किल प्रोवाइड करवाने के लिए, उनको एम्पावर करने के लिए, ताकि उनको कोई भी हार्म ना हो, बेसिकली डिप्रेशन ना हो, तो इसी सर्विसेज को इम्प्रूव करने के लिए यहाँ पर ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया ट्राइबल मिनिस्ट्री द्वारा। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारे जो HRD मंत्रालय है, HRD मंत्रालय के हमारे मंत्री हैं रमेश पोखरियाल। रमेश पोखरियाल निशांक हरिद्वार उत्तराखंड से आते हैं। तो रमेश पोखरियाल निशांक जी ने बेसिकली एक भरोसा हेल्पलाइन लॉन्च करी है। भरोसा हेल्पलाइन ये क्या करती है, भरोसा हेल्पलाइन जो उड़ीसा राज्य के यूनिवर्सिटी ऑफ उड़ीसा के जो स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ उड़ीसा के जो स्टूडेंट्स हैं, बेसिकली उनके लिए हेल्पलाइन लॉन्च किया गया, एक हेल्पलाइन नंबर लॉन्च किया गया, भरोसा नाम दिया गया उसको। तो हेल्पलाइन नंबर 08046801010, ये हेल्पलाइन नंबर लॉन्च किया गया है सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ उड़ीसा के द्वारा। जो भी स्टूडेंट्स को यहाँ पर डिप्रेशन की प्रॉब्लम हो रही है या फिर जो भी उनको अगर किसी और तरह का प्रॉब्लम है तो उनको ऑनलाइन काउंसलिंग उनको देने के लिए, ताकि उनकी मेंटल हेल्थ अच्छी रहे, तो इसी के चलते हुए यहाँ पर ये लॉन्च किया गया उड़ीसा राज्य के अंदर। बेसिकली राज्य ध्यान में रखिएगा उड़ीसा। उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक और गवर्नर है Ganeshi Lal. Ganeshi Lal. National Restaurant Authority of India, National Restaurant Authority of India ने एक फिनटेक कंपनी डॉट पे, एक फिनटेक कंपनी है डॉट पे, इसके साथ एग्रीमेंट साइन किया है ऑनलाइन पेमेंट्स के लिए। देखिए जो भी इंडिया में online delivery companies, online food delivery companies काम करते हैं, जोमेटो हुआ, स्विगी हुआ, उबर ईट्स, तो इन सभी के लिए बेसिकली हम डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म से पे करते हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म से कंपनीज को एक्सेप्ट करना पड़ता है। तो National Restaurant Authority of India ने एक फिनटेक कंपनी, फिनटेक कंपनी क्या होता है, फाइनेंस प्लस टेक्नोलॉजी, तो जो ऑनलाइन पेमेंट्स के लिए वर्क करती हैं, तो एक डॉट पे बेसिकली एक स्टार्टअप है, एक फिनटेक स्टार्टअप है ये, इसके साथ एग्रीमेंट साइन कर लिया है। तो अब National Restaurant Authority of India के अंदर जो भी पेमेंट्स आएंगी वो डॉट पे उसको हैंडल करेगा, डॉट पे के चलते हुए सारी पेमेंट्स एक्सेप्ट की जाएंगी। तो NRAI, National Restaurant Authority of India ने किसके साथ, किस फिनटेक स्टार्टअप के साथ साइन किया है? It is dot pay, dot pay, dot pay. Dot pay के जो डायरेक्टर है उनका नाम है शैलाज नाग, शैलाज नाग। ये पेयू कंपनी के को फाउंडर भी रह चुके हैं और MD भी हैं।
National Aerospace Limited, National Aerospace Limited ने बेसिकली एक वेंटिलेटर बनाया है जिसका नाम है स्वस्थ वायु। स्वस्थ वायु, तो स्वस्थ वायु बेसिकली ये जो नॉन कोविड पेशेंट्स है उनके लिए बनाया गया है बेसिकली। तो that is works on the bi level positive airway pressure के ऊपर ये काम करता है। Bi level positive airway pressure के ऊपर ये काम करता है। इसको एक नाम दिया गया स्वस्थ वायु। तो ये पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेटर है, इसको बनाया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। National Institute of Virology Pune, National Institute of Virology Pune ने Indian Council of Medical Research के साथ मिलकर इंडिया का पहला एंटीबॉडी टेस्टिंग किट बनाया है जिसको नाम दिया गया एलिसा। एलिसा बोले तो enzyme linked immunosorbent assay. ELISA का फुल फॉर्म क्या है? Enzyme linked immunosorbent assay. तो एक टेस्ट किट बनाया, तैयार किया है बेसिकली इन्होंने कोरोना वायरस के चलते हुए इसकी इंस्ट्रक्शंस को चेकअप करने के लिए बेसिकली ये बनाया गया है। तो किसने बनाया? National Institute of Virology Pune, Indian Council of Medical Research के साथ मिलकर। मध्य प्रदेश की सरकार ने एक स्कीम लॉन्च करी है, अब FIR at doorstep, FIR आपके द्वार योजना। बेसिकली हमें कोई भी प्रॉब्लम होती है, हमें कुछ कंप्लेंट्स होती हैं, तो लीगल एक्शन के लिए हम पुलिस स्टेशन जाकर FIR दर्ज करवाते हैं। तो कोरोना वायरस के चलते हुए सरकार कहती है सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखे, घर से बाहर मत निकलो। तो घर के अंदर बैठे भी हमें जो भी लीगल प्रोसीडिंग्स करनी होती है FIR के लिए, हमें पुलिस स्टेशन जाने की जरूरत नहीं है, पुलिस हमारे द्वार पे आएगी। तो मध्य प्रदेश पुलिस ने बेसिकली ये स्कीम लॉन्च कर दी है, FIR at doorstep scheme. Basically आपको कॉल करना है पुलिस में और पुलिस आपके द्वार पर खुद आएगी FIR के लिए, FIR के लिए आपके द्वार पर आया जाएगा। तो यहाँ पर आपके लिए क्वेश्चन है, चलिए बताइए कमेंट सेक्शन में बताइएगा FIR का फुल फॉर्म क्या होता है। FIR का फुल फॉर्म क्या होता है? मध्य प्रदेश की सरकार ने लॉन्च किया। मध्य प्रदेश में पहले मध्य प्रदेश में पहले कांग्रेस की सरकार थी और उसको गिराकर अब भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है। पहले यहाँ के मुख्यमंत्री थे कमलनाथ, अब है शिवराज सिंह चौहान, शिवराज सिंह चौहान। और यहाँ के गवर्नर है लालजी टंडन, लालजी टंडन। राजस्थान की सरकार ने लॉन्च कर दिया कृषक कल्याण कोष। कृषक कल्याण कोष, कृषक कल्याण कोष को लॉन्च करने की प्लानिंग राजस्थान सरकार की काफी पहले से थी। तो अभी कोरोना वायरस के चलते हुए यहाँ पे किसानों को थोड़ी सी फैसिलिटीज और प्रोवाइड करवाने के लिए राजस्थान सरकार ने जो भी एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स हैं उनके ऊपर क्या लगा दिया, 2% की फीस लगा दी। That is named as Krishak Kalyan fees. इसको नाम दिया गया कृषक कल्याण फीस। तो जो भी एग्रीकल्चर प्रोडक्ट प्रोड्यूस होते हैं उनको मंडियों में बेचा जाता है तो उसके ऊपर 2% का कृषक कल्याण फीस लगेगा। तो बट सरकार ने ये भी क्लियर किया, राजस्थान की सरकार ने ये भी क्लियर किया है कि ये जो फीस है ये या ना तो फार्मर देगा और ना ही मंडी में काम करने वाले, ना ही मंडी में काम करने वाले जो अदर ट्रांसपोर्टर्स हैं या जो एम्प्लॉयज़ हैं वो भी नहीं देंगे। इसका जो सीधा बर्डन है ये कस्टमर पे जाने वाला है। तो 2% कृषक कल्याण फीस फार्मर नहीं पे करेंगे तो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स के ऊपर लिया जाएगा राजस्थान सरकार के द्वारा। बट यहाँ पर हम छोटी सी एक बात और करें, मंडी सेस के नाम से, मंडी सेस के नाम से ऑलरेडी 1.6% का जो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट है, प्रोड्यूस है, उसके ऊपर सेस लगता है मंडी सेस के नाम से। तो 2% कृषक कल्याण फीस लगा दिया गया, तो मंडी सेस ऑलरेडी 1.6% लगता था, तो टोटल बेसिकली 3.6% का एग्रीकल्चर प्रोडक्ट के ऊपर सेस लगा दिया गया। एग्रीकल्चर प्रोडक्ट के ऊपर 3.6% का, ये बेसिकली किसी भी राज्य में नहीं लगता है इतना। तो राजस्थान पहला राज्य बना जहां पर एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स के ऊपर इतना ज्यादा फीस और सेस लगता है। तो राजस्थान के जो मुख्यमंत्री है, कांग्रेस की सरकार है यहाँ पर, इनका नाम है Ashok Gehlot, Ashok Gehlot. Skytrax award, देखिए स्काई की बात करें तो आसमान में क्या है, उड़ते हैं। तो स्काईट्रैक्स अवार्ड बेसिकली मिलता है एयरपोर्ट सर्विसेज के लिए, एयरपोर्ट को मिलता है बेसिकली ये अवार्ड। तो इंडिया की बात कर लेते हैं, इंटरनेशनल लेवल पर बात कर लेते हैं स्काईट्रैक्स अवार्ड की। तो Kempegowda international airport Bengaluru, Kempegowda international airport Bengaluru, तो बेंगलुरु का जो एयरपोर्ट है इसको बोला जाता है कैंपागौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट। इसको बेसिकली स्काईट्रैक्स अवार्ड के चलते हुए इसको मिला best regional airport in India and Central Asia, regional airport, best regional airport, ध्यान में रखिएगा। उसके बाद छत्रपति शिवाजी महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि मुंबई में है, इसको क्या मिला, best airport staff in India, staff, best airport staff in India. Overall अगर मैं बात करूं इंडिया का बेस्ट एयरपोर्ट कौन सा रहा, तो ओवरऑल इंडिया का बेस्ट एयरपोर्ट रहा है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि दिल्ली में है। तो इसको बेसिकली स्काईट्रैक्स ने बेस्ट एयरपोर्ट का अवार्ड दिया है। उसके बाद दुनिया की बात करें तो चंगी एयरपोर्ट, सिंगापुर का चंगी एयरपोर्ट, ये दुनिया का सबसे बेस्ट एयरपोर्ट है, वर्ल्ड बेस्ट एयरपोर्ट। उसके बाद बात करें तो टोक्यो का Tokyo Haneda airport, Tokyo Haneda airport ये क्या है, ये है cleanest airport in the world. Basically Tokyo का एयरपोर्ट जो है, टोक्यो जापान की बात करें तो टोक्यो हनेडा एयरपोर्ट ये दुनिया का सबसे क्लीनेस्ट एयरपोर्ट है। और पेरिस ऑर्ली एयरपोर्ट, पेरिस का ऑर्ली एयरपोर्ट फ्रांस में, इसको मोस्ट इंप्रूव्ड एयरपोर्ट का अवार्ड दिया गया 2020 के वर्ल्ड एयरपोर्ट अवार्ड के अंदर। World airport award basically Skytrax के द्वारा दिया जाता है। स्काईट्रैक्स एक लंदन बेस्ड एक एयरपोर्ट के लिए काम करने वाली कंपनी है, लंदन में बेसिकली इसका हेडक्वार्टर है स्काईट्रैक्स। तो आगे चलते हैं, हमारे जो सिविल एविएशन के मिनिस्टर हैं इनका नाम है हरदीप सिंह पुरी, हरदीप सिंह पुरी।
SBI general insurance, SBI general insurance State Bank of India की जनरल इंश्योरेंस कंपनी है। तो SBI general insurance ने बेसिकली एक हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी लॉन्च करी है, Arogya Sanjeevani health insurance policy. तो कोरोना वायरस के चलते हुए बेसिकली ऐसा स्टेप SBI ने कस्टमर्स को अट्रैक्ट करने के लिए लॉन्च किया है। तो SBI को लगता है कि ऐसी हेल्थ पॉलिसी अब लॉन्च करनी चाहिए ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा हेल्थ पॉलिसी खरीद सकें, क्योंकि कोरोना वायरस के चलते हुए लोगों को अब हेल्थ इंश्योरेंस की वैल्यू समझ में आ रही है कि हेल्थ इंश्योरेंस ना हो तो खर्चा काफ़ी हो जाता है दवाइयों पे, इलाज के ऊपर। तो ये पॉलिसी बेसिकली 1 लाख से 5 लाख रुपए तक का सम इंश्योर्ड करती है, Arogya Sanjeevani health insurance policy. तो बेसिकली इसको insurance regulatory and development authority of India ने लॉन्च किया है, उसी के गाइडलाइंस के अंदर बेसिकली इसको लॉन्च किया गया है SBI general insurance के द्वारा, SBI general insurance के द्वारा। Insurance regulatory and development authority of India ये इंडिया में इंश्योरेंस कंपनीज को रेगुलेट करता है, चाहे वो लाइफ इंश्योरेंस की कंपनीज हो चाहे वो नॉन लाइफ इंश्योरेंस की कंपनीज हो। इसका हेडक्वार्टर हैदराबाद में है। इसके जो चेयरमैन है उनका नाम है सुभाष चंद्र खुंटिया, सुभाष चंद्र खुंटिया। नेक्स्ट बात करते हैं, हमारा जो micro small and medium enterprises ministry है, MSME ministry है, इसने एक चैंपियंस पोर्टल लॉन्च किया है। चैंपियंस के फुल फॉर्म की बात करें तो creation and harmonious application of modern processes for increasing the output and national strength, output and national strength. तो MSME ministry ने बेसिकली एक पोर्टल लॉन्च किया है चैंपियन। तो इसके चलते हुए जो भी ICT tools हैं, जो भी ICT tools हैं, तो इन ICT tools को बेसिकली यहाँ पर असिस्टेंस इनके ऊपर प्रोवाइड करवाने के लिए जो भी यहाँ पर यंग कमर्स हैं, जो भी यहाँ पर काम करने वाले इन कंपनीज MSMEs के अंदर काम करने वाला जो एम्प्लॉयज़ हैं, उनको ICT tools, जो मॉडर्न ICT tools हैं, उनका असिस्टेंस प्रोवाइड करवाने के लिए बेसिकली इसको लॉन्च किया गया है। बेसिकली इसको यहाँ पे लॉन्च किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। MSME ministry ने इसको लॉन्च किया है। MSME के हमारे मिनिस्टर हैं नितिन गडकरी, नितिन गडकरी। उसके बाद बात करते हैं फेसबुक। देखिए यहाँ पर आपको क्या दिखाई दे रहा है, आप देख रहे हो ये क्या होते हैं बेसिकली। यहाँ पर जो आपको इमेजेस दिखाई दे रहे हैं, they are the GIF images, GIF images, graphic interchange format, basically इसको बोला जाता है ग्राफिक इंटरचेंज फॉर्मेट। तो एक ग्राफिक इंटरचेंज फॉर्मेट बनाने वाली कंपनी है गिफी, गिफी। तो गिफी को परचेज कर लिया फेसबुक ने। फेसबुक ने गिफी नामक इस कंपनी को $400 मिलियन पे परचेज कर लिया है। फेसबुक प्लेटफॉर्म पे बेसिकली इंस्टाग्राम की अगर मैं बात करूं और फेसबुक के अदर प्लेटफॉर्म्स की बात करूं तो गिफी द्वारा बनाए गए GIF use किए जाते थे, बट अब फेसबुक ने गिफी कंपनी को ही परचेज कर लिया है $400 मिलियन पे, $400 मिलियन पे।
फेडरल बैंक, फेडरल बैंक ने लॉन्च किया है mobile ATM service. Federal bank ने लॉन्च कर दिया है मोबाइल एटीएम सर्विस। देखिए मोबाइल एटीएम का बात क्या होती है, मोबाइल एटीएम आपको एटीएम में जाने की जरूरत नहीं है, एटीएम मशीन जहाँ पे लोकेटेड होती है आपको जाने की जरूरत नहीं है, आपके पास खुद एटीएम मशीन चल के आएगी, आपके पास खुद एटीएम मशीन चल के आएगी। जब ये आपके एरिया में आएगी तो आप वहाँ से पैसा विड्रॉल कर सकते हैं, बट आपको बाहर जाने की जरूरत नहीं है। आपको एटीएम मशीन के पास लोकेट, जहाँ पर ये लोकेट की जाती है वहाँ जाने की जरूरत नहीं है। ये चलती फिरती वैन एटीएम को कैरी किए हुए आपके दीवार पे खुद आएगी। तो इसको लॉन्च किया फेडरल बैंक ने। फेडरल बैंक 1931 में बना था, एक प्राइवेट सेक्टर बैंक है, एक प्राइवेट सेक्टर बैंक है। इसके जो MD and CEO इनका नाम है श्याम श्रीनिवासन, श्याम श्रीनिवासन। इसका हेडक्वार्टर है कोची डिस्ट्रिक्ट में, कोची केरला में फेडरल बैंक। बट इसने अपनी सर्विसेज को लॉन्च किया है कहाँ पे? मोबाइल एटीएम सर्विस लॉन्च करी है मंगलुरु में, Mangaluru that is in Karnataka, Karnataka के अंदर। आईटीसी एक एफएमसीजी कंपनी है, इसने 50 पैसे हैंड सैनिटाइजर लॉन्च कर दिया है। देखिए आईटीसी का एक प्रोडक्ट है सैवलन, तो सैवलन के नाम से आईटीसी ने इंडिया का सबसे सस्ता हैंड सैनिटाइजर लॉन्च किया है 50 पैसे, जिसकी कीमत है सिर्फ 50 पैसे। बेसिकली 50 पैसे के एक पाउच में इसने हैंड सैनिटाइजर लॉन्च किया है। और इसको लॉन्च करने वाली जो कंपनी है आईटीसी, that is ITC का फुल फॉर्म है इंडियन टबैको कंपनी। पहले इसको इंडियन टबैको कंपनी बोला जाता था, आईटीसी लिमिटेड। तो क्योंकि इसने टबैको से अपना बिजनेस स्टार्ट किया था, अब इसके अंदर बहुत सारी कंपनीज वर्क काम करती हैं, जैसे कि आशीर्वाद सनफीस्ट, बिंगो, क्लासमेट, विवेल, एंगेज, ये सारे के सारे, मंगलदीप हुआ, ये सारे के सारे आईटीसी के ही प्रोडक्ट हैं, ये सारे के सारे आईटीसी के ही प्रोडक्ट हैं। इंडियन गवर्नमेंट की अगर मैं बात करूँ तो इंडियन गवर्नमेंट ने अभी रिसेंटली अनाउंस किया था कि आईटीसी में उसका शेयर है। देखिए बेसिकली आईटीसी एक प्राइवेट कंपनी है, बट गवर्नमेंट ने भी कुछ शेयर परचेज किए हुए हैं। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने अनाउंस किया था कि आईटीसी और एक्सिस बैंक में से अपने 22,000 करोड़ रुपए के शेयर वो बेच देगी, 22,000 करोड़। नेक्स्ट बात करते हैं, फेसबुक ने सॉरी व्हाट्सएप ने लॉन्च किया है क्या? Check it before you share it campaign, check it before you share it campaign. कि कोविड-19 के चलते हुए काफी सारे फेक न्यूज सामने आती हैं, काफी सारे फेक न्यूज सामने आती हैं, तो व्हाट्सएप ने एक फीचर लॉन्च कर दिया है check it before you share it. WhatsApp कहता है कि जो भी आप मैसेज फॉरवर्ड करते हैं, आपको जो भी कोविड-19 को लेकर जो भी आपके पास मैसेजेस आते हैं, अगर आप उनको फॉरवर्ड करते हो तो फॉरवर्ड करने से पहले प्लीज एक बार चेक कर लें। इसके लिए इसने लॉन्च किया check it before you share it campaign, check it before you share it campaign. तो इसको लॉन्च किया किसने? व्हाट्सएप ने। व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, इन सबके एक ही ऑनर है, मार्क जकरबर्ग, मार्क जकरबर्ग। नेक्स्ट बात करते हैं, हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर है राजनाथ सिंह जी, हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर है राजनाथ सिंह जी, इन्होंने इंडियन कोस्ट गार्ड का एक शिप इनॉग्रेट किया है, that is सचेत। इस शिप का नाम है सचेत। देखिए सचेत बेसिकली इन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के चलते हुए लॉन्च किया है। इस सचेत की अगर मैं बात करूं तो ये और 2350 टन बेसिकली इसका वेट है और बेसिकली दो इंजन लगाए गए, डीजल इंजन इसके ऊपर 9100 किलोवाट के, और इसकी जो स्पीड है that is 6000 NM के चलते हुए बेसिकली ये एंडोरेंस इसका रहेगा, that is सचेत। इसके साथ साथ राजनाथ सिंह जी ने दो बोट्स भी लॉन्च करी हैं, दो इंटरसेप्टर बोट भी लॉन्च करी हैं, C-450 and C-451। तो बेसिकली इसको बनाया गया, इसको लॉर्सन एंड टॉब्रो और शिपयार्ड हजीरा ने बनाया है। तो इसको अभी इंडियन कोस्ट गार्ड में यहाँ पर इंक्लूड कर लिया गया है। नेक्स्ट बात करते हैं अमेरिका, यूएस। यूएस देने वाला है 200 वेंटिलेटर इंडिया को, 200 वेंटिलेटर इंडिया को देने वाला है अमेरिका। यूएस के जो प्रेसिडेंट है डोनाल्ड ट्रंप, इन्होंने नरेंद्र मोदी जी हमारे प्रधानमंत्री जी की तारीफ करते हुए बेसिकली यहाँ पर बात करी कि हम इंडिया को 200 वेंटिलेटर्स डोनेट करने वाले हैं। जब इंडियन कम्युनिटी ने बेसिकली कुछ प्रेस मीडिया ने यूएस के हेल्थ डिपार्टमेंट से कि क्या कॉस्ट रहेगा बेसिकली इन वेंटिलेटर्स का, तो यूएस डिपार्टमेंट ने क्लियर कर दिया these are for the donation, ये डोनेशन है, बिल्कुल फ्री रहने वाला है, इसका कोई पैसा नहीं लेने वाला है यूएस। तो 200 वेंटिलेटर इंडिया को मिलेंगे यूएस की तरफ से। मिशन सागर, मिशन सागर, सागर क्या है? Security and growth for all in the region, security and growth for all in the region. Indian government ने 5 आइलैंड नेशन जो कि इंडियन ओशन के साथ बसे हुए हैं, तो 5 आइलैंड नेशन जो कि इंडियन ओशन के साथ बसे हुए हैं, Maldives, Mauritius, Seychelles, Madagascar and Comoros, in 5 Indian Ocean countries island nations को यहाँ पर हेल्प प्रोवाइड करवाने के लिए यहाँ पर एक मिशन लॉन्च किया है सागर। तो इंडिया अपना एक मिशन भेज रहा है केसरी, INS Kesari यहाँ पर हम भेज रहे हैं, जिसके अंदर हम medical assistance teams, food items, medicine और आयुर्वेदिक मेडिसिन को यहाँ पर भेज रहे हैं इन कंट्रीज के अंदर, इनको असिस्टेंस प्रोवाइड करवाने के लिए कोरोना वायरस के चलते हुए। डिफेंस टेस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर स्कीम, तो सरकार ने लॉन्च कर दिया है क्या डिफेंस टेस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर स्कीम। इसका जो टोटल बजट रहेगा 400 करोड़ रहने वाला है। तो 5 साल के लिए बेसिकली इसको लॉन्च किया गया। बेसिकली देखिए इंडिया को डिफेंस प्रोडक्ट्स की एक हब बनाने के लिए, इंडिया को डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग का हब बनाने के लिए बेसिकली ये defence testing infrastructure scheme launch करेगी है। सरकार ने पहले भी बोला था कि we are too much dependent on the import in case of defence, तो हमें इंपोर्ट नहीं करना है, अब हम यहाँ पे इंडिया में ही डिफेंस प्रोडक्ट्स को बनाना चाहते हैं। तो यहाँ पर प्रोडक्ट्स को इंडिया के अंदर मैन्युफैक्चर करने के लिए, डिफेंस प्रोडक्ट्स को उनको टेस्टिंग भी इंडिया के अंदर करने के लिए यहाँ पर 400 करोड़ रुपए के बजट के साथ defence testing infrastructure scheme launch कर दी गई है। 75% इसका पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट देने वाली है ग्रांट इन एड के चलते हुए, और बाकी का जो पैसा आएगा वो प्राइवेट कंपनीज और स्टेट गवर्नमेंट देंगी स्पेशल पर्पज व्हीकल के चलते हुए। Defence testing infrastructure scheme. National technology day. National technology day कब होता है? नेशनल टेक्नोलॉजी डे होता है 11 मई को। 11 मई को basically national technology day organise किया जाता है। क्यों? क्योंकि 11 मई 1998 को भारत ने पोखरण के अंदर, पोखरण राजस्थान के अंदर न्यूक्लियर टेस्ट किया था, that is under the command of APJ Abdul Kalam. तो APJ Abdul Kalam जी की कमांड के अंदर यहाँ पर हमने लॉन्च किया था ऑपरेशन शक्ति। ऑपरेशन शक्ति 1998 में पोखरण टेस्ट रेंज के अंदर राजस्थान के अंदर हमने इसको टेस्ट किया था। उसी की मेमोरी में हर साल हम ऑर्गेनाइज करते हैं 11 मई को क्या, नेशनल टेक्नोलॉजी डे। इस साल नेशनल टेक्नोलॉजी डे के चलते हुए सरकार ने क्या लॉन्च करा? Rebooting the economy through S&T। Basically सरकार ने एक मिशन लॉन्च करा रीस्टार्ट। रीस्टार्ट रीस्टार्ट क्या है? Rebooting the economy through science, technology and research. तो ये rebooting the economy through science and technology की इकोनॉमी को ग्रो करने के लिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी की हेल्प लेंगे हम। तो इसके साथ सरकार किस किस चीज़ों की बात कर चुकी है? साइंस एंड टेक्नोलॉजी को लेकर इकोनॉमी को इम्प्रूव करने के लिए। तो बेनिफिट ट्रांसफर मैकेनिज्म आ गया, agriculture markets, entrepreneurs, delivery of services, participative governance, grievance redressal, visa application, consular grievance monitoring. तो ये सब ऑनलाइन सर्विसेज बेसिकली चल रही हैं। तो इसी के चलते हुए यहाँ पर साइंस एंड टेक्नोलॉजी के बेनिफिट्स की बात करी गई। इंटरनेशनल नर्सेज डे, देखिए नर्सेज डे ऑर्गेनाइज किया जाता है 12 मई को। 12 मई को दुनिया भर में ऑर्गेनाइज किया जाता है नर्सेज डे। ये क्यों ऑर्गेनाइज किया जाता है? तो आप सामने एक फोटो देख रहे हो, ये है फ्लोरेंस नाइटिंगेल। तो मॉडर्न नर्सिंग टेक्निक्स को लेकर ये जानी जाती हैं। तो इनकी बर्थ एनिवर्सरी होती है, इनकी बर्थ एनिवर्सरी होती है 12 मई को। तो 12 मई को इनकी बर्थ एनिवर्सरी के चलते हुए यहाँ पर ऑर्गेनाइज किया जाता है इंटरनेशनल नर्सेज डे। और इस बार इसका थीम था nursing the world to health. और basically WHO World Health Organization ने भी डिक्लेयर किया था ये जो ईयर है 2020 the year of nurses and midwives. Next is international day of families. International day of families होता है 15 मई को। 15 मई को ऑर्गेनाइज किया जाता है इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिलीज। तो इस बार इसका थीम था families in development, Copenhagen and Beijing plus 25।
यूनाइटेड नेशन ने दुनिया का जो जीडीपी है, यूनाइटेड नेशन ने क्या बोला कि जो ग्लोबल जीडीपी है ये श्रिंक हो जाएगा 2020 में 3.2%, बेसिकली नेगेटिव में चला जाएगा। जो दुनिया भर का जीडीपी है, जीडीपी क्या होता है कि gross domestic product, gross domestic product. तो ग्लोबल जीडीपी की बात करें तो दुनिया भर में बेसिकली सभी कंट्रीज का मिलाकर कितना यहाँ पर पैसा आया, कितना यहाँ पर पैसा आया, हम सिंपल भाषा में बोल सकते हैं। तो देखिए जीडीपी बेसिकली क्या होता है, जीडीपी बेसिकली होता है एक कंट्री की इकोनॉमी के अंदर, एक इकोनॉमी के अंदर कितना यहाँ पर पैसा आता है, the final market value of goods and services produced within an economy, इसको हम क्या बोलते हैं, जीडीपी। बट यहाँ पर दुनिया की जीडीपी की बात हो रही है, सभी कंट्रीज का मिलाकर। तो यूनाइटेड नेशन का कहना है, संयुक्त राष्ट्र संघ का कहना है कि ग्लोबल जीडीपी 2020 में कोविड-19 के चलते हुए हर कंट्री की इकोनॉमी स्लो चल रही है, हर साइड पे स्लो चल रहा है, ग्रोथ बिल्कुल नहीं हो पा रही है। तो जो ऑलरेडी सिचुएशन है उसके चलते हुए माइनस चला जाएगा, नेगेटिव में चला जाएगा, कितना, 3.2%। बट यूनाइटेड नेशन का यह भी कहना है कि 2021 में ये ग्रो कर सकता है, ये रिकवर हो सकता है, कितना, 3.4%। ये रिपोर्ट दी किसने, यूनाइटेड नेशंस ने। मॉर्गन स्टैनले एक अमेरिकन इन्वेस्टमेंट बैंक है ये मॉर्गन स्टैनले, इसने बोला कि 2020 में इंडिया ग्रो करेगा 0%। 2020 में इंडिया ग्रो कितना करेगा, 0%। इसने इंडिया का जीडीपी ग्रोथ प्रेडिक्ट किया है, इंडिया कितना ग्रो करने वाला है, 0%। बट 2021 के लिए इसने अच्छे लेवल पे प्रेडिक्शन दे दी है। तो 2021 में मॉर्गन स्टैनले का कहना है 7.7%, 7.7%। और अगर ग्लोबल जीडीपी की बात करें तो ग्लोबल जीडीपी जैसे यूएन ने डिक्रीज किया था उसी तरह से मॉर्गन स्टैनले ने भी कर दिया। मॉर्गन स्टैनले ने किया है -3%, -3% 2020 के लिए और 5.9% 2020-21 के लिए। चलिए, United States Center for Disease Control and Prevention, United States Center for Disease Control and Prevention, US का बेसिकली ये हेल्थ डिपार्टमेंट है, डिसीज कंट्रोल डिपार्टमेंट है। तो इसने इंडिया को 3.6 मिलियन डॉलर का असिस्टेंस प्रोवाइड किया है कोरोना वायरस की समस्या से लड़ने के लिए। 3.6 million dollar, 3.6 million dollar, US Center for Disease Control and Prevention. इसका हेडक्वार्टर है अटलांटा जॉर्जिया में, that is in USA। Indian Council for Cultural Relation, Indian Council for Cultural Relation ने कोविड-19 से लड़ने के लिए एक सॉन्ग लॉन्च कर दिया है, एक गाना इन्होंने लॉन्च किया है, United we fight, We fight. इस गाने को नाम दिया गया यूनाइटेड we fight. तो कोरोना वायरस से लड़ने के लिए Indian Council for Cultural Relations ने ये गाना लॉन्च किया है। तो 3.33 मिनट्स बेसिकली इस गाने की लेंथ है, 3.33 सेकंड का ये गाना है यूनाइटेड we fight. और इसके जो राइटर है और कंपोजर है इनका नाम है जॉय एल्वारेज। और बेसिकली सिंगर्स काफ़ी लोगों ने मिलकर गाया है ये, उषा उत्थुप, सलीम मर्चेंट, शेफाली एल्वारेज, रशीद, बेनी दयाल, सोनम कालड़ा, चंदन बाला, कल्याण, जॉयल एल्वारेज, सोलोमन, समीरा, इन सब लोगों ने मिलकर गाया है। अगर मैं बात करूं Indian Council for Cultural Relations की, तो ये 1950 में बना था। इसका इनॉग्रेशन बेसिकली भारत के पहले शिक्षा मंत्री अबुल कलाम आजाद जी ने किया था, अबुल कलाम आजाद जी ने किया था। इसके अभी जो हेड हैं, प्रेसिडेंट हैं, उनका नाम है विनय सहस्त्रबुद्धे, विनय सहस्त्रबुद्धे। थ्री इडियट से आपको याद आ रहा होगा वीरू सहस्त्रबुद्धे, तो उसी तरह से Vinay Sahasrabuddhe, Vinay Sahasrabuddhe. Next, Council for Scientific and Industrial Research ने एक इंडिया का पहला पेपर स्ट्रिप टेस्ट लॉन्च कर दिया कोविड-19 के लिए। कोविड-19 के लिए इंडिया का पहला पेपर स्ट्रिप टेस्ट लॉन्च कर दिया है। ये किसने लॉन्च किया? ये लॉन्च किया है Council of Scientific and Industrial Research की Institute of Genomics and Integrative Biology Institute ने। तो इसने लॉन्च कर दिया गया इंडिया का पहला पेपर स्ट्रिप टेस्ट, जिसको नाम दिया गया फेलुदा। तो बेसिकली ये क्रिस्पर टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करता है। फेलुदा बेसिकली क्रिस्पर टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करता है। क्रिस्पर क्या होता है? Clustered regularly interspaced short palindromic repeats technology. तो फुल फॉर्म ध्यान में रखिएगा। और फेलुदा का फुल फॉर्म क्या है? FMCAS9 editor linked uniform detection. तो किसने लॉन्च किया गया? Council of Scientific and Industrial Research की Institute of Genomics and Integrative Biology Institute ने। चलिए आगे बढ़ते हैं। डायमर भाषा डैम, डायमर भाषा डैम। तो देखिए डायमर भाषा डैम की अगर मैं बात करूं तो इस डैम का इनॉग्रेशन काफ़ी पहले हो चुका है। इस डैम का जो लॉन्च है वो काफ़ी पहले हो चुका है। 1998 में बेसिकली पाकिस्तान ने इसका लॉन्च अनाउंस किया था। तो अभी क्या हुआ, पाकिस्तान ने क्या किया, पाकिस्तान की सरकार ने एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है चाइना की एक कंपनी के साथ, चाइना पावर नामक एक कंपनी के साथ। तो किसने साइन किया बेसिकली? फ्रंटियर वर्क्स ऑर्गेनाइजेशन। ये पाकिस्तान मिलिट्री का एक कमर्शियल आर्म है, फ्रंटियर वर्क्स ऑर्गेनाइजेशन। तो फ्रंटियर वर्क्स ऑर्गेनाइजेशन ने चाइना पावर के साथ एग्रीमेंट साइन किया है डायमर भाषा डैम के इनॉग्रेशन को लेकर। इस डैम की अगर मैं बारे में बात करूं तो बेसिकली ये 21 मेगावाट कैपेसिटी का एक हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट डैम है। तो इसकी अगर मैं बात करूं तो ये कहाँ पर है? ये इंडस रिवर के ऊपर, नॉर्दर्न पाकिस्तान में कोहिस्तान डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये बनाया जा रहा है। Basically that is in the Gilgit Baltistan, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर इसको बनाया जा रहा है। तो नदी ध्यान में रखिएगा, सबसे पहले नदी काफी इंपॉर्टेंट है, Indus river, Indus river, main thing is Indus river. इसके बाद मैं बात करूं, आपको दिखा देता हूँ इस डैम के बारे में फर्दर भी। तो इस डैम का जो कैपेसिटी रहने वाला है that is 8.1 million acre feet, और जो पावर जनरेशन कैपेसिटी है वो है 4500 मेगावाट अप्रॉक्सीमेटली। एंड ये बेसिकली एक बहुत हाइट पे बनने वाला है, 272 मीटर की हाइट पे बनने वाला है। तो ये दुनिया का सबसे बड़ा रोलर कॉम्पैक्ट कंक्रीट डैम है, RCC dam जिसको हम बोलते हैं। और बेसिकली इसका जो खर्चा है वो है 1406.5 बिलियन पाकिस्तानी रुपीस, और 2028 तक पाकिस्तान का कहना है कि ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा। अब ये डैम काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडिया ने इसको अपोज किया। अब इंडिया ने अपोज क्यों किया? क्योंकि देखिए ये इंडिया का अपोज करने का कारण क्या है, ये जो डायमर भाषा डैम है ये POK के अंदर आता है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के अंदर आता है। बेसिकली मैप में आप देख सकते हो डायमर भाषा डैम जो है, जो गिलगित बल्तिस्तान डिस्ट्रिक्ट है, ये कहाँ पर जाता है? ये आता है पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के अंदर। तो इंडिया कहता है सारा कश्मीर तो हमारा है, तो इसी के चलते हुए इंडिया ने इस डैम को अपोज किया है, ये डैम नहीं बनना चाहिए। तो इंडिया ने अपोज किया है क्योंकि इंडिया कहता है कि POK का जो एरिया है वो पाकिस्तान के पास इलीगली है, वो एरिया हमारा है, तो आप इस लैंड को यूज नहीं कर सकते। तो रिवर कौन सी? इंडस रिवर के ऊपर ये बनाया जा रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। New development bank, new development bank ने 1 बिलियन डॉलर का, न्यू डेवलपमेंट बैंक ने 1 बिलियन डॉलर का लोन दिया है कोविड-19 से लड़ने के लिए इंडिया को। वर्ल्ड बैंक ने भी इतना ही दिया, वर्ल्ड बैंक ने भी 1 बिलियन डॉलर ही दिया है, तो न्यू डेवलपमेंट बैंक ने भी दिया क्या? 1 बिलियन डॉलर का लोन। न्यू डेवलपमेंट बैंक की बात करूँ तो इसको ब्रिक्स बैंक भी बोला जाता है, BRICS, that is Brazil, Russia, India, China, South Africa bank. तो ब्रिक्स कंट्रीज ने मिलकर बेसिकली इस बैंक को बनाया था, ब्रिक्स बैंक। तो 2014 में इस बैंक को स्टार्ट किया गया था, न्यू डेवलपमेंट बैंक। पांचों BRICS countries that is Brazil, Russia, India, China, South Africa, ये पांचों कंट्रीज इक्वल शेयर होल्डर है, 20-20% का पांचों कंट्रीज का शेयर है इस बैंक के अंदर। और इस बैंक का हेडक्वार्टर शंघाई चाइना में है, और इस बैंक के जो प्रेसिडेंट हैं वो हैं केवी कामत, केवी कामत। नेक्स्ट बात करते हैं, तमिलनाडु की सरकार ने अपनी स्टेट की इकोनॉमी को वापस लेके आने के लिए, ट्रैक पे लेके आने के लिए एक पैनल बनाया है, एक कमेटी बनाई है। तो देखिए कोविड-19 के चलते हुए, कोरोना वायरस के चलते हुए सभी स्टेट की इकोनॉमी की जो हालत है वो काफ़ी ख़राब हो गई है, क्योंकि लॉकडाउन रहा तो लॉकडाउन के चलते हुए इकोनॉमी सरकार को इनकम नहीं हो पाई और स्टेट के अंदर जो बिजनेस है वो सब खत्म हो गया। तो उसी के चलते हुए तमिलनाडु की सरकार ने उस इकोनॉमी को कैसे बैक लेके आया जाए उसके ऊपर डिस्कशन करने के लिए कमेटी बनाई है। इस कमेटी के हेड है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के former governor R Rangarajan. R Rangarajan आप देख सकते हैं चित्र में, तो ये आर रंगाराजन है आरबीआई के फॉर्मर गवर्नर। अभी आरबीआई के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास, तो यह है आर रंगाराजन। सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक कमेटी बनाई, एक बॉडी बनाई है राइस एक्सपोर्ट के लिए। राइस को एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए, चावल का एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए एक बॉडी बनाई, rice export promotion forum. Rice export promotion forum ये काम करेगी अपेडा के अंदर, that is agriculture and processed food export promotion development authority के अंदर बेसिकली ये काम करने वाला है राइस एक्सपोर्ट प्रमोशन फोरम। तो इंडिया में बेसिकली काफ़ी फूड ग्रेन्स पड़े हुए हैं, जो पिछले साल के भी काफ़ी फूड ग्रेन्स अभी तक पेंडिंग है। तो इंडिया दुनिया की second largest rice producing country है, second largest. Mahindra and Mahindra ने, महिंद्रा एंड महिंद्रा कंपनी की बात करें तो एक फोर व्हीलर बनाने वाली कंपनी महिंद्रा एंड महिंद्रा ने एक सेल्स प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है ऑनलाइन, इसके चलते हुए गाड़ियों की मेंटेनेंस, नई गाड़ी अगर आपने खरीदनी हो, टेस्ट ड्राइव लेना हो तो आपको उनके शोरूम्स में जाने की जरूरत नहीं है, आपको बस कॉल करना है या फिर ऑनलाइन अप्लाई करना है, ये आपके घर पर आएंगे आपको टेस्ट ड्राइव देने के लिए और सारा वर्क आपके पास आकर ही करेंगे। तो डिजिटल सेल्स प्लेटफॉर्म इन्होंने लॉन्च कर दिया ऑनलाइन, जिसके चलते आप ऑनलाइन सभी क्वेरीज कर सकते हैं। उत्तराखंड के जो मुख्यमंत्री हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत, इन्होंने एक पोर्टल लॉन्च किया है होप। इन्होंने एक पोर्टल लॉन्च किया है, पोर्टल का नाम है होप। तो ये होप पोर्टल बेसिकली लॉन्च इन्होंने किया है जो भी उत्तराखंड के अंदर जो अनएम्प्लॉयड यूथ है उसको नौकरियां, उसको जॉब प्रोवाइड करवाने के लिए। होप का फुल फॉर्म क्या है? Helping out people everywhere, helping out people everywhere. And इस पोर्टल को जोड़ दिया जाएगा उत्तराखंड सरकार की स्कीम के साथ, that is मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना, मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स, देखिए एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स को बेसिकली लॉन्च करता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। तो इस बार भारत का रैंक किसमें आया? 74th। और टॉप किसने करा? स्वीडन ने। टॉप किसने करा? स्वीडन ने। और सेकंड पे रहा स्विट्जरलैंड, थर्ड पे रहा फिनलैंड। तो भारत का rank 74th, that is in the global energy transition index launch by World Economic Forum. Sports authority of India ने एक 6 मेंबर का पैनल बनाया है। तो जो भी बेसिकली स्पोर्ट्स पर्सन हैं, ठीक है, स्पोर्ट्स पर्सन है वो बेसिकली कोविड-19 के चलते हुए किस तरह से अपनी ट्रेनिंग को कंटिन्यू कर सकते हैं, रिज्यूम कर सकते हैं, उसकी डिस्कशन को लेकर बेसिकली इन्होंने पैनल बनाया है। इस पैनल के जो हेड हैं उनका नाम है रोहित भारद्वाज। रोहित भारद्वाज ये स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के सेक्रेटरी हैं, रोहित भारद्वाज।
मनोज आहूजा बन गए हैं Central Board of Secondary Education के नए चेयरपर्सन। मनोज आहूजा एक UPSC ऑफिसर हैं ये। तो बेसिकली इन्होंने रिप्लेस किसको किया? इन्होंने रिप्लेस किया अनीता करवाल जी को। अनीता करवाल काफ़ी टाइम से यहाँ पर काम कर रही थी सीबीएसई के चेयरपर्सन के तौर पे, तो अभी उनको ट्रांसफर कर दिया गया, उनको अपॉइंट कर दिया गया secretary of the department of school education and literacy. Department of school education and literacy का सेक्रेटरी बना दिया गया अनीता करवाल जी को, और मनोज आहूजा बने हैं सीबीएसई के नए चेयरपर्सन। जुबेर इकबाल अपॉइंट कर दिए गए जम्मू एंड कश्मीर बैंक के नए मैनेजिंग डायरेक्टर। देखिए जम्मू एंड कश्मीर बैंक की अगर मैं बात करूं तो 1938 में जम्मू एंड कश्मीर के एक महाराजा ने बेसिकली इस बैंक का स्टार्ट किया था। जम्मू एंड कश्मीर बैंक एक स्टेट ओन्ड बैंक है, बेसिकली ये semi government bank we can call. तो जम्मू एंड कश्मीर की सरकार ने बेसिकली इनको नियुक्त किया है जुबेर इकबाल। तो जुबेर इकबाल बने इस बैंक के नए मैनेजिंग डायरेक्टर, और इस बैंक के जो मैनेजिंग डायरेक्टर थे उनका नाम था आर के छिब्बर। आर के छिब्बर अब बन गया चेयरपर्सन, आर के छिब्बर अब बन गया इस बैंक के chairman. Jammu and Kashmir bank Srinagar में हेडक्वार्टर है इस बैंक का। वी विद्यावती जी को अपॉइंट कर दिया गया है director general of archaeological survey of India, जो कि पुरातन चीजों को लेकर काम करता है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, इसके नए डायरेक्टर जनरल बने हैं वी विद्यावती। और इसी के साथ कुछ अपॉइंटमेंट्स और भी किए हैं अपॉइंटमेंट्स कमेटी ऑफ कैबिनेट ने, that is ESIC, employ state insurance corporation के नए डायरेक्टर जनरल राजेंद्र कुमार, और CPCB, central pollution control board, central pollution control board के डायरेक्टर जनरल शिवदास मीना। जी हाँ, यह दीपा मलिक, यह दीपा मलिक 2016 रियो ओलंपिक्स में मेडल जीता था इन्होंने, और ये पहली पैरा एथलीट बनी थी, पहली वुमेन पैरा एथलीट बनी थी मेडल जीतने वाली ओलंपिक गेम्स में। तो अभी इनको बना दिया गया है para Olympic committee of India का प्रेसिडेंट। अभी इनको बना दिया गया है para Olympic committee of India का प्रेसिडेंट। तो इसी के चलते हुए अब इन्होंने basically as a sports person इन्होंने अपना रिटायरमेंट अनाउंस कर दिया है। 2020 टोक्यो ओलंपिक्स में पहले जाने वाली थी, फिर इनको एक इंजरी हो गई है, तो इसी के बाद इनको अपॉइंट कर दिया गया पैरालंपिक कमेटी ऑफ इंडिया का प्रेसिडेंट। तो जो पैरालंपिक कमेटी ऑफ इंडिया का प्रेसिडेंट होता है वो किसी भी तरह के स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता। तो दीपा मलिक जी ने अपना रिटायरमेंट अनाउंस कर दिया। अनी सुजामन, प्रोफेसर अनीसुजामन, तो basically national professor of Bangladesh we can call. Bangladesh ने 2018 में इनको नेशनल प्रोफेसर की उपाधि दी थी। बांग्ला लिटरेचर को लेकर काफी अच्छे लेवल पे काम कर चुके हैं, और भारत सरकार ने इनको पद्म भूषण से नवाजा था। 2014 में भारत सरकार ने इनको पद्म भूषण से नवाजा था। इनका बांग्ला लिटरेचर और एजुकेशन के ऊपर इनके काम को लेकर, इनकी सर्विसेज को लेकर यहाँ पर इनको इन सर्विसेज से नवाजा गया था। अब ये नहीं रहे, अब ये नहीं रहे।
OPEC, that is Organisation of Petroleum Exporting Countries, Organisation of Petroleum Exporting Countries, जिसका हेडक्वार्टर ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में है। तो ईरान की तरफ से ओपेक के जो गवर्नर थे उनका नाम था हुसैन काज़ेमपुरी अर्दबली। तो अब ये नहीं रहे, इनकी डेथ हो चुकी है। तो ओपेक काफ़ी इंपॉर्टेंट बॉडी है ऑयल्स को लेकर, क्योंकि दुनिया में ऑयल की काफ़ी चर्चा है। इंडिया का बेसिकली जो सबसे बड़ा ऑयल पार्टनर था वो था इराक, बट अब इराक को क्रॉस कर लिया है सऊदी अरेबिया ने। इराक को क्रॉस करते हुए सऊदी अरेबिया इंडिया का सबसे बड़ा ऑयल पार्टनर बन चुका है। टेबल टेनिस के फॉर्मर चैंपियन मनमीत सिंह वालिया साहब अब नहीं रहे, मनमीत सिंह वालिया साहब अब नहीं रहे। तो ये एक बहुत ही फेमस टेबल टेनिस प्लेयर थे Manmeet Singh Walia. Crime Patrol, Sony TV पे एक सीरियल आता है बहुत ही फेमस क्राइम पेट्रोल, इसके अंदर काम करने वाले एक एक्टर शफीक अंसारी, शफीक अंसारी, तो ये अब नहीं रहे शफीक अंसारी साहब, इनका देहांत हो गया, शफीक अंसारी। हरिशंकर वासुदेवन, हरिशंकर वासुदेवन, तो हरिशंकर वासुदेवन साहब अब नहीं रहे, एक बहुत ही अच्छे लेवल के हिस्टोरियन थे ये Harishankar Vasudevan. Sahitya Akademi winner Dibesh Roy pass हुए, एक बहुत ही महान बंगाली ऑथर दिबेश रॉय साहब अब ये नहीं रहे, इनका देहांत हो चुका है। इनको मिला हुआ था साहित्य अकेडमी अवार्ड। तो किसके लिए मिला था बेसिकली? तीस का परल वृत्तियंतो, ये इनकी एक पॉइंट थी, इसके लिए इनको अवार्ड दिया गया था 1990 में। जेडीएस के फॉर्मर एमपी राजा रंगापा नायक, जेडीएस के फॉर्मर एमपी राजा रंगापा नायक साहब अब नहीं रहे। तो JDS that is Janata Dal Secular, तो जनता दल सेकुलर बेसिकली कर्नाटका में काम करता है। तो कर्नाटका के मैं बात करना चाहूँ रायचूर लोकसभा के एक एमपी थे राजा रंगापा जी, अब ये नहीं रहे, इनका देहांत हो चुका है। तो ये था हमारा सेकंड वीक का करंट अफेयर, मई 2020 के दूसरे हफ्ते का करंट अफेयर। तो अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, thank you so much, have a nice day.